जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि कल से आप लोगों का जो है हिंदी का एग्जाम होने जा रहा है, तो उससे पहले मैं आप लोगों के लिए लेकर के यहाँ पर आ गया हूँ हिंदी का सब्जेक्टिव प्रश्न जो कि पाँच नंबर में पूछे जाते हैं। तो आपको ये पता है कि टोटल प्रश्न आपसे पाँच नंबर में छः प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें से आपको तीन का जवाब देना होता है, यानी कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका पंद्रह नंबर फिक्स हो जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं इस क्वेश्चन को, और आपसे अनुरोध है कि पूरा वीडियो देखिए ताकि आपका पाँच में पंद्रह नंबर फिक्स हो जाए कल के एग्जाम में। तो चलिए पहली प्रश्न आप लोग पढ़ेंगे। पहला प्रश्न आपसे ये जो पूछेगा ना, पूछेगा रस खाने के कव इन आखिन सौ बरज के वनवाग तगाड़ निहारो। तो देखिए इस प्रकार से आपसे देगा और कहेगा कि इसका व्याख्या करके लिखिए। तो पाँच नंबर में टोटल आपसे ये पूछे जाते हैं पाँच नंबर में। तो आपको लिखना क्या है, व्याख्या लिखना है, इस प्रकार से लिखना है। प्रस्तुत प्रस्तुत सूत्र सु, सुललित, ठीक है ना, सुललित सागर गर्भित और मार्मिक पंक्तियां हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोदली भाग टू के काव्यखंड के अध्याय दो से लिया गया है। इस दोहे में कवि ब्रज पर अपना जीवन व सर्वस्व न्यौछावर कर देने की बात करते हैं। इन कवि इसमें ब्रज की बगीचा एवं गुलाब का महत्व का उज, उजागर करते हुए निरंतर की उसकी शोभा देखने की आकांक्षा प्रकट करते हैं। और इस प्रकार से फिर लिखेंगे, कवि कहते हैं कि ब्रज ब्रज के वनों के ऊपर इंद्रलोक को भी न्यौछावर कर दूंगा, कम न्यौछावर कर दूंगा तो कम है। तो ब्रज के मनमोहक तालाब एवं बाग की शोभा देखते हुए कवि की आंखें थमकते, कवि की आंखें नहीं थकती, इसकी शोभा निरंतर निहारने की निहारने रहने की व्यक्त अग्र किया है। तो बस इसका कहने का अर्थ बहुत इजी है कि जो बाग की शोभा होता है वो ये आपका लिया गया गोदड़ी बाग टू से, और इसमें जो प्रस्तुत पंक्ति है इसमें बतलाया गया है दोहा द्वारा कि जो बाग की शोभा है उस पर कवि जो है वो अपने आप को न्यौछावर कर देते हैं रसखान। तो पाँच नंबर के लिए आपसे पूछे जाएंगे, तो इसे आप लोग पूरा एकदम स्क्रीनशॉट मार लीजिए और इसको याद कर लीजिए। फिर दो नंबर में ये आपसे पाँच नंबर में पूछेगा कि बतलाइए, इस प्रकार से देगा, कहेगा गमले का टूट गमले सा टूटता हुआ टूटता हुआ उसका गौ, और यहाँ पर पूछेगा खड़े का लुढ़कता हुआ खो घो, ठीक है ना। तो फिर व्याख्या करके आपको आंसर में लिखना है लिखना है प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक गोदली बाग टू कवित्री अनामिका द्वारा लिया गया, यानी अनामिका इस प, इस पंक्ति को लिखे हैं। तो कविता क्या है, अक्षर ज्ञान से ली गई है। इसमें कवित्री जो अक्षर ज्ञान के माध्यम से मानव जीवन के मूल रहस्य को उद्घाटित करने का प्रयास कर रही है। कवित्री का कहना है कि व्यक्ति को अपने लक्ष्य के प्रति वै प्रति प्राप्ति के लिए वैसी कठिनाई का अनुभव होता है जिस प्रकार शुरुआत में बच्चों को अक्षर ज्ञान प्रारंभिक शिक्षण प्रक्रिया में आती है। तात्पर्य यह है कि जीवन एक ऐसी समस्या है जिसका समुचित ज्ञान तभी होता है जब व्यक्ति उसके अनुकूल लगातार परिश्रम करता है। यदि वह लीक वह लीक से हटकर प्रयास करता है तो उसकी कल्पना सूर्यास्त गमले गमले के समान टूट जाता है, अथवा घड़े के समान लुढ़कती हुई प्रति प्राप्त लुढ़कती हुई रह जाती है, ठीक है। और आगे परिणामता उसे अपने लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो पाती। अतः भाषा सहज सरल तथा मान भावना भावनात्मक घड़े सा लुढ़कता हुआ उसका घ जो है ना, घ की कल्पना अलंकार है, क्योंकि कल्पना या प्रयास को घोड़े घड़े के समान माना गया है। तो इतना आपको लिख देना है, पाँच नंबर आपका यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। तो इनमें से नौ में से कोई आपका तीन पूछेगा तो पूरा देख के वीडियो आप लोग जाएं, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा, बतलाइए नहा नहा क्या है, नहान घर की नारी भक्षण क्या है, छनगढ़, ठीक है, क्षण भर के लिए भर गई, फिर बिल्कुल खाली हो जाती है, हो गई है, ठीक है ना। इसका पूरा आपको पंक्ति लिखना होगा, किस कविता से लगा लिखना आपको प्रस्तुत इस प्रकार से लिखना है। प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्य पुस्तक गोदली बागतू के मछली जो कहानी है ना, मछली नामक कहानी से ली गई है। इन पंक्तियों में संदर्भ नहान, ठीक है ना, नहान घर से है, जहाँ लेखक मछली को देखने के लिए न गया है, ठीक है। नहानघर में पहुँचने के लिए पहुँचने पर लेखक महसूस किया है कि पूरा नहानघर मछलियों की गंध से भरा हुआ है। वहाँ भग्गू और भग्गू द्वारा गोल गोल काटी गई मछलियों के टुकड़े पड़े हुए हैं। उसे लेखक अपने हाथों में हाथे से बाल्टी में धोया और भरी हुई बाल्टी को, भरी हुई बाल्टी को उन्होंने क्या किया, उठा लिया, उन्हें वो, वो क्या हुआ, उड़ेल दिया, ठीक है ना। इससे नहानघर की नालियाँ क्षण भर में भर गई और, और तुरंत पानी के बह जाने पर खाली हो गई। बस इतना लिखना है और आपको पाँच नंबर मिल जाएगा। तो पूरा एकदम देखते रहिए। अब देखिए अगली आपसे क्या पूछेगा, ये भी देख लीजिए। पूछेगा चार नंबर में कि सवई विदेशी वस्तु नर चुकी गति रीत रीत ललखात भारतीयता कछु न अब भार, भारत में दर्शायत, ठीक है। तो इसका पंक्ति लिखना होगा। तो सबसे पहले लिखना है प्रस्तुत पंक्ति भारत क्या है, सारगभित, ठीक है ना, सागर सागर भिट और मार्मिक पंक्तियां हमारे ही पाठ हिंदी पाठ्य पुस्तक गोदली भाग टू से खाबखंड के अध्याय चार से स्वदेशी पाठ आपका जो है स्वदेशी पाठ से लिया गया है, जिसके रचयिता जो है ना बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन जी हैं। इस पंक्ति इस पंक्ति में कविता कवि ने बताया है कि कवि प्रेमघन कहते हैं कि पराधीनता के कारण सर्वत्र विदेशी वस्तुएं ही दिखाई पड़ती है, लोगों के चाल चलन तथा रीति रिवाज बदल गए हैं। दुख है कि लोगों के लोगों में भारतीयता अब की भावना मर गई है, विदेश देश प्रेम की भावना भावना देश में ही कहीं नहीं दिखाई दे रही है। तो इतना लिखना है आपको और आपको पाँच नंबर मिल जाएगा, ठीक है ना। टोटल मैंने चार बतला दिया और आपको अभी हम चार कितना बताएंगे, चार और बतलाएंगे। तो देख लीजिए। अब देखिए फिर पाँच नंबर में पूछेगा, कि बतलाइए, या लुटकी अरु कमरिया पर राज टिहू पर पूर तजी डालो। और आगे पूछ रहा है कि आथुर सिद्धि नवोनिधि को सुख नंद की गाय गाई चराई बिसारो। तो ये आपसे पूछेगा इसका अर्थ, ठीक है ना। तो लिखना है आपको सबसे पहले कि प्रस्तुत पंक्ति प्रस्तुत पंक्ति सुललित सागर भट्ट सागर भीट और मार्मिक पंक्तियाँ हमारे हिंदी पाठ्यपुस्तक गोदली भाग टू के काव्यखंड से, काव्यखंड के अध्याय टू से लिया गया है। इस दोहे में कवि रसखान अपने दिल में अभिलाषा प्रकट करते हुए कहते हैं कि श्री कृष्ण की लाठी और कंबल मिल जाए तो मैं तीनों लोक पर राज त्याग कर दूंगा। अगर केवल नंद बाबा की गाय चराने को मिल जाए तो जिसे कृष्ण चलाते थे और तो हमें जो है ना आठों सिद्धियां और नौ निधियों के सुख भूल आ, सुख को भूल पाते, ठीक है। तो ये आपका कहने का अर्थ हो गया, ठीक है ना। तो इसको भी लिखना होगा आपको पाँच नंबर के लिए, तो पूरा देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको याद कर लीजिए। अब देखिए आपसे छः नंबर में पूछेगा, छः नंबर में पूछेगा कि भारत माता ग्राम ग्रामवासिनी चूँकि खेत खेतों में फैला फैला है श्यामल। आगे है धूल धूल भला मेला सा आंचल चूंकि गंगा यमुना में आंसू जल, मिट्टी की प्रतिमा उदासीनी, ठीक है। तो ये आपसे पूछेगा तो आपको इसका आंसर जो लिखना होगा ना, कैसे लिखिएगा, लिखिएगा प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्यपुस्तक गोदली भाग टू के काव्यखंड यानी कि गदखंड के गदखंड के भारत माता शीर्षक पाठ से लिया गया है, जिसके कवि जो है ना, इसके कवि कौन है, तो इसके कवि आपको याद रखना है ना, इसके कवि जो होंगे वो है सुमित्रानंद पंत जी हैं। कवि सुमित्रानंद पंत जी लिखते हैं कि भारत माता आज गाँव में निवास कर रही है, खेतों में फैली हरियाली से आप श्यामर रंग रंगवारी लग रही है। भारत माता का आंचल धूल से क्या है तो धूसलित हो गया है। गंगा यमुना आपके दो आंखें तथा उसका जल आपके आंसू के समान है। आज भारत माता मिट्टी की एक उदासीनी प्रतिमा के जैसी हो गई है। तो इतना आपको लिखना है और पाँच नंबर आपको लेकर के आना है। तो चलिए अब देख लेते हैं हम लोग सात नंबर क्वेश्चन से। अब आपसे ये पूछेगा महल और झोपड़ी के बाद महल और झोपड़ी वालों की लड़ाई में हमेशा महल वालों ही जीतते हैं, पर उसकी हालात में जब दूसरी झोपड़ियाँ वाला मदद आ, उनकी मदद मदद अपने ही खिलाफ करते हैं तो लेखक के इस कथन को कहानी से एक उदाहरण देकर सुस्पष्ट की सुस्पष्ट दर्शाएं, ठीक है ना। इतना आपको पूछेगा तो आपको लिखना है सबसे पहले कि इस प्रकार से उत्तर प्रस्तुत पंक्ति आप लिख सकते हैं, इसमें नहीं लिखें तो कोई दिक्कत नहीं, लिख भी सकते हैं। तो लिखेंगे महल और झोपड़ी वालों की लड़ाई में हमेशा महल वाले ही जीतते हैं, क्योंकि महल महल का तात्पर्य अमीर वर्ग तथा झोपड़ी का तात्पर्य जो होता है ना गरीब वर्ग होता है। तो लेखक का कहना है कि जब तक गरीब की सेवा नहीं करेगा तब तक उसकी हार होती रहेगी, लेकिन जिस दिन जिस दिन ये गरीब वर्ग अमीरों की सहायता करना बंद कर देंगे तो उसकी जो है ना उसका पासा पलट जाएगा। तो इतना आपको लिखना है और आपको पाँच नंबर लेकर के आ जाना है। चलिए अब देख लेते हैं हम लोग।
आठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है स्वर्ण, ठीक है ना, स्वर्ण सस पर पद तल लथु क्या है लुटंती, ठीक है ना, धरती सा सिही सुनी मन कुठकतीत। आप देखिए पूछा कंडदन कपित अधर मौन अस्मिष्ट राहु गतिशिष्ट परदेश परदेंतु हासिनी, ठीक है ना, ये आपसे पूछे तो इसको आपको लिखना है कहाँ कहाँ से लिया गया है। तो देखिए याद कर लीजिए, प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्यपुस्तक जो गोदली भाग टू है उसके काव्यखंड यानी पदखंड से लिया गया है और जो कि भारत माता शीर्षक पाठ से लिया गया है, ठीक है ना। इसके कवि जो है ना वो आपको याद रखना है सुमित्रानंद पंत जी हैं। इस कविता में सुमित्रानंद पंत जी कहते हैं कि भारत भूमि पर सोने का सोने के समान मूल्यवान धान उगता है, फिर भी आम, आम भारतीय नागरिक या खेतीहर कृषक अत्याचारी शासकों एवं शोषकों के चरणों में लौटता है, उस उनका गुलाम बनना रहता है। भारत के किसान का मन धरती के समान क्या होता है सहिष्णु कुठक ग्रस्त है, वह करुणा विलाप से कांपता है हुआ कांपता हुआ भी अधरों से मदद हास्य के साथ मौन करता है। यानी कि कहने का अर्थ है कि जो होते हैं खेती बाड़ी करने वाले किसान वो सभी बहुत ही कष्ट में रहते हैं, उनका अनाज नहीं होता है, फिर भी वो दूसरे से कर्ज लेकर के खेती बाड़ी करते हैं। तो ये आप लोग याद कर लीजिए, अभी आपके पास बहुत टाइम है तो आराम से इसको याद कर लीजिए। आठ नंबर भी आपसे पाँच नंबर में पूछे जाएंगे। तो आइए अब लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, इससे बार आपके पेपर में पाँच नंबर वाले क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा। चलिए अब नौ नंबर पूछेगा स्वर्ण, ठीक है ना, स्वर्ण सस पद स्वर्ण सस पर दर लुठिक धरती सा सही सुन मन कुठिक, ठीक है ना, कुठित, ये पूछे तो याद रखिए सबसे पहले लिखना है आपको उत्तर में क्या, तो प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक गोदली भाग टू के पदखंड या काव्यखंड के भारत माता शीर्षक पाठ से लिया गया है, जिसके कवि सुमित्रानंद पंत जी हैं। इस कविता में गुलामी पीड़ित भारतवर्ष को भारत के रूप में मानव मानवीकरण करके तात्कालीन भारत की स्थिति का मानविक चित्रण खींचा गया है। कभी भारत अपनी महत्ता के कारण महत्व महत्वपूर्ण इतिहास रचता है। भारत का ऐतिहासिक जो है ना महत्व चाहे जितना भी हो रहा हो, परंतु वर्तमान को देखकर भारत इतिहास पर कोई विश्वास नहीं कर सकता है। इसका कारण भारत का गुलाम होना था, जो इस पंक्ति से सुस्पष्ट सुस्पष्ट होता है कि भारत माता स्वर्णिम फसल विदेशियों के पैर तले रौंदा जा रहा है। पृथ्वी के तरह पृथ्वी के तरह सहनशील मन गतिहीन हो गया है। तो ये भी आपसे पूछेगा तो पाँच नंबर आपको दे देगा, ठीक है ना। तो चलिए मैंने आपको टोटल कितना बतलाया, मैंने आपको बतला दिया छः क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे पेपर में और उसमें से तीन बनाना होगा और तीन क्वेश्चन बनाना होगा तो वो पाँच नंबर के लिए रहेंगे, तो आपसे पंद्रह नंबर वहाँ पर पूछेगा तो पंद्रह नंबर आपका इसी वीडियो से फिक्स हो गया।
तो इस सभी का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आपको इसका पूरा का पूरा पीडीएफ लेना है तो आप ये मेरा नंबर ले लीजिए, इस पर आप लोग सीधे मैसेज कर लेंगे और वहाँ पर आपको मैं भेज दूंगा, या आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देंगे और थोड़ा अच्छा लगा हो तो इसको शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड में, ताकि उनका भी मदद हो जाए और उनका भी पंद्रह नंबर फिक्स हो जाए। और आप लाइक भी सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि और नेक्स्ट वीडियो आ जाए।